जय श्री राम। Dahi ka mulya. इस कथा में दही के मूल्य के बहाने हमें ये बताया गया है कि अपने घर के बड़े बुजुर्गों के प्रति हमें कितना स्नेह देना चाहिए, कितनी त्याग की भावना रखनी चाहिए। और कहीं इसके विपरीत होता है तो उस पर समाज की नज़र रहनी ही चाहिए। ऐसा ही एक दृष्टांत है। एक शर्मा जी होते हैं और शर्मा जी का एक छोटा सा परिवार होता है। शर्मा जी, उनकी पत्नी और उनका एक बेटा। बेटा बड़ा ही आज्ञाकारी और शांत स्वभाव का होता है। शर्मा जी ने अभी कुछ ही महीने पहले अपनी शादी की 25वीं सालगिरह बड़ी जोर शोर से मनाई थी। सालगिरह को मनाए छः महीने भी नहीं हुए थे कि उनकी पत्नी अचानक गुजर गई। जैसे तैसे बाप बेटे ने एक दूसरे को संभाला, एक दूसरे के, के सहारा बने। कुछ देर गुजरने के बाद शर्मा जी के मित्र एवं रिश्तेदार शर्मा जी को दूसरी शादी करने की सलाह देते हैं, लेकिन वे साफ मना कर देते हैं, ये कहते हुए कि पुत्र के रूप में पत्नी की दी हुई भेंट उनके पास है और इसी के साथ अपनी पूरी जिंदगी अच्छी से कट जाएगी। ऐसा कहकर टाल देते हैं। समय का चक्र घूमता है, बेटा बड़ा होता है, कॉलेज की पढ़ाई पूरी हो जाती है और अपने पिताजी के कारोबार की जिम्मेदारी खुद उठाने लग जाता है। तब शर्मा जी अपने बेटे की शादी कर देते हैं और अपना सारा कारोबार अपने बेटे को सौंप देते हैं और घर बहू को सौंप के खुद निश्चिंत हो जाते हैं। अब शर्मा जी का अधिकतर समय कभी अपने बेटे के ऑफिस में तो कभी दोस्तों के ऑफिस में बैठ करके व्यतीत होने लगा। दोपहर के खाना खाने के लिए शर्मा जी अपने घर आते थे। बेटे के शादी के लगभग चार वर्ष पूरे हो गए। शर्मा जी दोपहर में अपने घर खाना खाने के खाना खा रहे हैं। उनका बेटा भी उसी समय दोपहर का खाना खाने के लिए उसमें आता है। तब तक उन्होंने सुना कि पिताजी ने बहू से खाने के साथ दही भी मांगी। बहू ने जवाब दिया, आज घर पे दही नहीं है। पिताजी ने कहा कोई बात नहीं, और वो खाना खा पी करके ऑफिस चलते बने। थोड़ी देर के बाद से उनका बेटा और बहू खाने के लिए बैठे और जब वो खाने के लिए बैठे तो उनके साथ कटोरी में दही भी थी। जब बेटे ने देखा कि कटोरी में दही तो है, लेकिन पिताजी को मेरी पत्नी ने कह दिया कि दही नहीं है, उनको अच्छा नहीं लगा, लेकिन चुपचाप वो खाना खाए और अपने ऑफिस के लिए निकल गए। कुछ दिन के बाद पुत्र ने अपने पिताजी से कहा, पिताजी आज आपको कोर्ट चलना है।
आज आपका विवाह होने जा रहा है। पिताजी ने आश्चर्य से अपने पुत्र की तरफ देखा और कहा, बेटा मुझे पत्नी की आवश्यकता नहीं है और मैं तुझे इतना स्नेह देता हूँ कि शायद तुझे माँ की भी जरूरत नहीं है, फिर दूसरा विवाह क्यों? बेटे ने कहा, पिताजी न तो मैं अपने लिए माँ ला रहा हूँ और न आपके लिए पत्नी, मैं तो केवल आपके लिए दही की व्यवस्था कर रहा हूँ। आज कोर्ट में चल करके ये जितनी भी कम कंपनी है, ऑफिस है, कारोबार है, घर है, ये सारा आपके नाम कर दूंगा। कल से मैं किराए के घर में आपकी बहू के साथ रहूंगा तथा आपके ऑफिस में एक कर्मचारी जैसे काम करके तनख्वाह लूंगा। आपकी तभी आपकी बहू को Dahi ka mulya पता चलेगा। ऐसे होते हैं पुत्र। पिता के साथ अगर छोटी बहुत छोटी मोटी भी इधर उधर हो जाए तो बेटों को कितनी तकलीफ होती है। अगर ऐसे बच्चे हों जो दही के मूल्य को दिखाने के लिए, Dahi ka mulya चुकाने के लिए अपने पिता पर सर्वो सर्वस्व न्यौछावर कर देते हों, तो ऐसे घर को स्वर्ग से बढ़कर के क्यों नहीं कहा जाएगा। आप भी ध्यान दें, अपने घर में जो भी बड़े बुजुर्ग हैं उनको हर चीज़ में प्रायोरिटी दें। पहले उनकी ज़रूरतों का ध्यान रखें और तत्पश्चात अपने ज़रूरतों को पूरा करने का प्रयत्न करें। भगवान अति प्रसन्न रहेंगे और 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 समाज भी ऐसे पुत्रों को पा करके फूले नहीं समाएगा। ऐसे चुकाते हैं Dahi ka mulya. जय श्री राम।